अब इसके बाद आता है पेशी उतक, देखें पेशी उतक होते हैं, तो आपको इसके इंगलिज में कहते हैं, मस्कुलर टिशू, पेशी उतक को मस्कुलर टिशू भी बोलते हैं, यह सरीर को गत्य प्रदार करने वाला, जो सरीर में मस्कुलर टिशू होते हैं, वो पेशी उतक की ही बनी होती हैं, यहीं सरीर में जो मस्कुलर टिशू का निर्माट करती हैं, वो होते हैं पेशी उतक, पेशी उतक को हम सिकुड़ने वाला उतक भी कहते हैं, क्योंकि यह संगचन तो कि इन कोत्वों में एक प्रकार की प्रोटीन पाई जाती है जिसके काण सरीर में प्रसाद होता है या गती होती है उसको हम संगचन जो सरीर में संगचन होता है वो इसी उतक के काण होता है और वो उसमें जो है प्रोटीन होती है उस प्रोडीन के कारण सरीर में जो प्रसाद होता है या गती होती है उसी के कारण होती है तो इनमें जो तंत होते हैं पेसी तंत होते हैं वो जो है क्या होते हैं वो सरीर में क्योंकि ये लंबे इनकी जो वुश्काश होती हैं लंबे वारे से दार होती है ये उतक जो होते हैं इनमें जो पेशी तंक होते हैं इनी के द्वारा मांस पेशियां बनती हैं और सरीर में जो गत्सीलता आती है ये गत्य पढ़ान करने का जुक्तार करती है वो पेशी उतक होता है पेसी उतक तो वैसे तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका रेखित पेसी, इसको हम एचिक पेसी भी बोलते हैं, एचिक पेसी, दूसरा होता है इसकी रियेट बोलते हैं, इस्ट्रेट, ठीक है, दूसरा होता है आरेखित पेसी, ना इस्ट्रेट, आरेखित पेसी, इसक तो हम बोलते हैं अनेच्छी पेसी, फिर तीसरा होता है आपका अर्दे पेसी, कार्डियक, मैस्कुलर, टीशू, अर्दे पेसी, यह जो तीनों पेसियां हैं, रेकिक, आरेकिक और अर्दे पेसी, इनमें अंतर भी बहुत पुछा जाता है, इंपोर्टेंट्स भी है, और इन से अलग-अलग सनजनाइं भी बनाने को आती है, तो इनमें सबसे पहले आता है रेकित पेसी, इश्ट्रेट, मैस्कुलर टीशू, बोलते हैं, रेकित पेसीयां जो होती हैं, यह ज़ीआं ये साथाओं में बढ़ी होती हैं, साखित होती हैं पेसियां, ये पेसियां सरीर में जो हड्डियां होती हैं, सरीर की हड्डियों से ये पेसियां जुड़ी होती हैं, सरीर की हड्डियों से ये पेसियां जुड़ी होने के काड़ ये अंगों को हिला डुला सकते हैं, तो ये यह एक्षानसार कारती हैं जैसे आपको चलना वाकिन पेर को अगे बढू आगे बढ़ाया गरदन को आपको दुमाना है आपने गरदन को इस प्रिकार उनाया तो जो ही इच्छानसार कारती है ऐसे पेसियां जो इच्छान सार कार करती हैं उनको हम रेखित पेसियां कहते हैं रेखित पेसियां जो होती हैं यह क्या होती हैं बहुकेंदर की होती हैं साखित होती हैं और बेलनाकार होती हैं इनमें में काम क्या होता है कि ये बेग जो है हलके आप गहरे रंकी पट्टियां होती है जिनके काई जैसे किस प्रकार संद्जना होती है ये आप ने बना आप इसमें इस प्रकार की संद्जना ये काले रंकी पट्टियां होती है हलके रंकी इस प्रकार और इनमें मौबस्ते केंद्रक होते है ये इस प्र अधिक मात्रा में होते हैं, इस प्रकार, बहु के नुखी कहते हैं इसको, ठीक और इस प्रकार ये सनस्नाय जुड़ी होती है, ये आपकी रेखित पेसियां है, जो इच्छानसार कार करती है, ठीक है, ये हिले डुलने वाले अगों में पाई जाती है, इसके बाद आता है ना इस्ट्रेट यानि आरेखित पेसी या अनैचिक पेसी, अनैचिक पेसी ऐसी पेसियां जो बिना इच्छा के निरतर कार करती रहती है, ठीक है, और उनमें इच्छा की और शिक्ता नहीं होती, जैसे कि सरीर के आंत्रांगों में, सरीर के जो अंदर अंग है, जैसे कि आपके अंदर अहार नाल है, योनरी ट्यूब है, ठीक है, ब्लड विजल्स है, रक्त नलकाएं है, तो ये चितने भी सरीर के अंदर बोशिकांग हैं, जो पार्ट्स हैं, वो सब क्या है, अनेचिक क्योंकि ये बिना इच्छा के कार करती हैं, अनेचिक पेसिया होती हैं, ये पेसिया यह लंबी होती है और दोनों सीरें उती है उनकी सम्स्टराइन किस तरका बनी होती है और उनके के-वेबेलख़ी पड़्टियां नहीं होती है पीच में एक नबन रख और आधीन में एक दिशे होते हैं मसल्सके पेशित आंदू बोते हैं यह इत आपके आरेकित पेशियां जो चरीन की फुश्वमों में पाय जाती चरीन के अंदर आंतरिक अगों में जैसे आहार नाल हम पांस रासा है इनमें यह आरेकित पेशियां आजिक पेशियां पा जाती। इसके बाद एक और है एक्षे पाइसें हर्दर पेसे की आपकी समस्ना किस परकार होती है, ये दो पार्स में किस परकार बढ़ी होती है। तो इस पीस पतार जुडीभी रोती हैं यह पर्स यह बाद यह बाद, इन यह बादर फारियां नहीं पाई नहीं पर उन्हें पेस सैंगे केंरातbew कोंगे, बहुत केमरी ये भी संदस्ना होती है, ये हर्दे में पाई जाने वाली पेसियां, इनमें भी तंक होते हैं, और ये निरंतर कार करती हैं, इसकार, तो हर्दे में पाई जाने वाली पेसियां, ये पिना थके निरंतर कार करती हैं, तो हर्दे में पाई जाने वाली पेसियां, क में पाई जाने वाली पेशियां अनेचिक पेशियां या रेखित पेशियां होती हैं सरीर में हिलने डुलने वाले अंगे जैसे हाथ पह रहे गर्दन हैं इनमें जो पेशियां पाई जाती है रेखित पेशियां होती हैं इस प्रकार ये रेकित पेशियां जो है आपकी जो पेशी उतक है तीन प्रकार का होता है एक रेकित पेशी और एक प्रदे पेशी इसके बाद देखें आपके पेशी उतक में क्योंकि ये सरीर का गज़ प्रदान करने वाला उतक होता है तो इसका में काम यही होता है कि मानस् इसके बाद आता है यहां पर तंत्र का तंत्र या तंत्र का उतक, तो जो तंत्र का तंत्र होता है, नर्वस टिश्यू, तंत्र का उतक, जो तंत्र का तंत्र होता है, यह तंत्र का उतक का बना होता है, यह जो है सरीर की सबसे बड़ी जो तंत्र का उतक होता है, यह पिसेश प तो जो निवरान होता है ये तंत्रिका कोशिका को हम साट्स में निवरान्स बोलते हैं और ये हमारे सरीर पर उरे में फैली होते हैं क्योंकि जितनी भी संवेधना हैं हम प्राप्त करते हैं इसी निवरान से ये तंत्रिका कोशिकाउं से प्राप्त करते हैं आपको मालू है कि आपके सरीर में पांसम्वेदी अंग है, सेंस आरगंस हैं, ग्यानिंद्रिया हैं, वो है आपका नाक तुचा जीव, जिनसे आपको पाहरी चीजों का ज्यान मिलता है, जैसे नेतर से आप देखते हो, तुचा से इस फर्स का ज्यान होता है, जीव से करेंसे संदेश को कौन लाता है, नर्व से लाती है, कहां ब्रेन कर, और उसके अंसार आपकार करते हो, तो जो नर्वस तिश्यू है, वो जो है क्या है, तंत्र का कोशिगाओं का बना होता है, यह मनुष्य के शरीर में केवल जिवों में पाहि जाती है, नर्वस सिस्टम, पौधों में नहीं पाई जाती है, पौधों में nervous system नहीं होता है, न SAL- Regardless system नहीं होता है धिल जन्दू हो होती है वो आपकी तंद्रिका गोश्का होती है ठीक है तो तंद्रिका गोश्का के तीन भाव होते हैं एक होता है साइटॉन एक होता है डेंडरान और एक होता है साइटॉन क्या होता है साइटॉन डेंडरान के सान साइटॉन वो गोश्का दायब होते हैं यह तंद्रिका गो इसके बाद आता है कोश्टा काय से अंगली के समान अनेक प्रवर्द निकलते हैं जिसे हम प्रवर्द आगे चल करके अनेक साथाओं में पढ़ जाती हैं जिदे प्रवर्द आता है के सामन इसको हम तंत्रिकाश बोलते हैं ये कोश्टा काय से एक लंबा बेलागा प्रवर्द निकलता है जिसके चारों और नियुरी लेमा का आवरण होता है इसमें बीट बीच में जगा छूती होती हैं उस छूते इस्थान को रेंडियर नोड बोलते हैं इसमें पास्तन को निकलते हैं जो मैसेज के आदान प्रवर्द निकलते हैं जो मैसेज के आदान प्रवर्द की सहायता से ब्रें तक पहुंचाते हैं फिर इसके लाश्च सिरे पर सिनेप्टिक बटन के समान गोल गोल संदस्ताय पाई जाती हैं जिससे सिनेप्टिक घुंडियां कहते हैं जहां पर एक तंद्रिका कोश्का दूसरी के तंद्रिका कोश्का से जुड़ी होती है इस क्रिया को हम सिनेव से बोलते हैं, क्योंकि यहां पर मैसेज का आदान परदान होता है, जैसे मच्छर आपके पेर पर बैठा है, तो उसका मैसेज ब्रेन तक कौन ले जाता है, वो होता है निवरान, निवरान का यह तंद्रका कोश्टा का मुख काम है, मैसेज को, मलब जो तो पेशी उतक होगया, कंत्रका उतक आपका लाश्ट था, इसके में आपका एक फिगर है, जिसको आप जो है, आपको नेक्स वीडियो में फिगर बना करके इस कंत्रका कोश्टा यह अनिवरान के बारे मताएंगे, ठाएंगे वोगा,